हेलो दोस्तों, मैं संतोष गुप्ता और आप देख रहे हैं optical world. मैं एक ऑप्टोमेट्रिस्ट हूं और पिछले पंद्रह सालों से प्रैक्टिस कर रहा हूं। आज हम बात करने वाले हैं कि चश्मा अच्छा होता है या फिर contact lens, इनमें से कौन सा बेटर होता है। तो आज हम बारी बारी से चश्मे के बारे में, उसकी अच्छाई और उसकी कमियों के बारे में बात करेंगे और उसी तरीके से contact lens की अच्छाई और उसकी कमियों के बारे में बात करेंगे। आप हमारे साथ वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, जिससे क्लियर हो सकता है कि दोनों में से कौन सा अच्छा होता है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को चालू करते हैं। तो चलिए चालू करते हैं। पहले चश्मे की खूबियों के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आपको चश्मा पसंद है तो सबसे अच्छी उसकी खूबी है कि उसमें आप अलग-अलग स्टाइल के चश्मे पहन सकते हैं। जैसे अभी मैंने ऐसा Rimless चश्मा पहना हुआ है, कुछ इस तरह का भी चश्मा मैं पहन सकता हूँ। उसके अलावा अगर मुझे दूसरी तरीके का पसंद है तो मैं कुछ इस तरह का भी चश्मा पहन पहन सकता हूँ। कहने का मतलब कि आप चश्मे में फ्रीडम आपको अपनी स्टाइल को बदलने का होता है, अपनी पर्सनालिटी को इन्हेंस करने का होता है। आप अच्छी क्वालिटी के चश्मे अच्छी स्टाइल में पहन के अपनी पर्सनालिटी को भी इन्हेंस कर सकते हैं। अगर चश्मे की दूसरी अच्छाई की बात करें तो इजी टू हैंडल, मतलब इसको पहनना या उतारना बहुत ही ज़्यादा इजी होता है। ऐसा आपको contact lens में नहीं मिलेगा। Contact lens के लिए आपको स्पेशल टाइम देना पड़ेगा उसको पहनने के लिए और निकालने के लिए। तीसरी खूबी की बात कर लें तो चश्मा काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव होता है, यानी चश्मे हम काफ़ी सस्ते में खरीद सकते हैं। लाइक 500 में भी हम आजकल चश्मे को खरीद सकते हैं और उसको लंबे टाइम तक यूज़ कर सकते हैं। दूसरी तरफ अगर contact lens के बारे में देखा जाए तो contact lens minimum to minimum बारह सौ रुपये से स्टार्ट होता है और वो भी आपको एक साल तक ही चलता है। चश्मे की चौथी अच्छाई, आपको चश्मे प्रोटेक्शन भी मिल जाता है। चश्मे को आप डे नाइट glasses बनाकर उसमें आपको यूवी रेज से भी प्रोटेक्शन मिल जाएगा, प्लस आपको कूलिंग इफेक्ट भी मिल जाता है। इसके अलावा अगर आप चश्मा पहन के ड्राइविंग करते हैं तो आपको धूल मिट्टी से भी प्रोटेक्शन मिलता है, प्लस तेज़ अगर हवाएं चल रही हैं उससे भी अपनी आंखों को प्रोटेक्शन मिल जाता है। तो चश्मे से आपको प्रोटेक्शन भी मिल जाता है। इसके अलावा अब चश्मे के कमियों के बारे में बात कर लेते हैं तो चश्मे की जो सबसे बड़ी कमी है कि वो चेहरे पे विजिबल होता है। विजिबल होने की वजह से बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं होता है। लड़कियों को चश्मा ज़्यादा पसंद नहीं होता है क्योंकि वो शो नहीं करना चाहती हैं कि उनकी आंख में नंबर आया हुआ है, तो उनके लिए contact lens एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। दूसरा कमी के बारे में बात कर लेते हैं तो चश्मे की जो peripheral vision होता है वो थोड़ा कम क्लियर होता है। अगर किसी का माइनस टेन नंबर है, माइनस ट्वेंटी है या माइनस फिफ्टीन है तो peripheral vision काफ़ी ब्लर हो जाता है क्योंकि वहाँ पे थिकनेस काफ़ी ज़्यादा होती है।
और इसकी कमी ये है कि ये खिलाड़ियों के लिए अच्छा ऑप्शन नहीं माना जाता है, क्योंकि अगर खिलाड़ी चश्मा पहन के खेलेंगे तो अपने गेम पे वो फोकस नहीं कर सकते। अगर आप सोचिए पीवी सिंधु चश्मा पहन के बैडमिंटन खेलें तो आप वो अपने चश्मे को संभालेंगे या बैडमिंटन खेलेंगे? तो इस ये glasses खिलाड़ियों के लिए एक अच्छा ऑप्शन नहीं होता है। दूसरा और एक इसकी कमी है, अगर किसी का हाई नंबर है तो चश्मा बार बार फिसल के नीचे आ जाता है, इस तरह से चश्मा नीचे आ जाता है। प्लस नोज पे भी मार्क्स आने के चांसेस होते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं contact lenses के बारे में। पहले उसकी खूबियों के बारे में जानकारी ले लेते हैं। सबसे बड़ी जो खूबी है contact lens की कि contact lens हमारी आँख के पुतली पे डायरेक्ट बैठता है। डायरेक्ट बैठने की वजह से उसमें जो विज़न है वाइडर विज़न मिलता है। जैसे हम चश्मा पहने और इधर से देखें तो हो सकता है मेरा विज़न चश्मे के बाहर निकले, लेकिन आप हम अगर contact lens यूज करते हैं तो उसमें हम contact lens के थ्रू ही देखेंगे और इसका मतलब ये वाइडर विज़न हमको मिलेगा। दूसरी जो उसकी सबसे बड़ी पॉजिटिव थिंग है कि वो स्पोर्ट पर्सन के लिए एक वरदान की तरह है। कोई भी स्पोर्ट पर्सन का कितना भी हाई नंबर हो, वो contact lens पहन के इजीली अपना स्पोर्ट खेल सकता है। अगर किसी का हाई पावर है तो उसके लिए भी contact lens काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अगर मान लिया किसी का नंबर माइनस टेन, माइनस ट्वेल्व है तो उनके लिए glasses में काफ़ी थिकनेस होता है और उनको संभालना काफ़ी मुश्किल होता है, जबकि contact lens आँख के अंदर फिट हो जाता है और उनके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। ये उनके लिए भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन होता है जिन जिनके नंबर में प्रिज्म है या फिर हाई एस्टिग्मेटिज्म जिनके नंबर में है, तो उनके लिए भी ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि हाई एस्टिग्मेटिज्म और प्रिज्म में चश्मे में वो क्लियरिटी या वो विज़न नहीं मिलता है जो विज़न आपको contact lenses में मिल जाता है। अब चलते हैं contact lens की कमी के बारे में बात कर लेते हैं कि contact lens की कमी क्या होती है। Contact lens में जो सबसे बड़ी कमी हो सकती है कि contact lens को संभालना पड़ता है। Contact lens इजी नहीं होता है उसको पहनना, आपको डेली टाइम देना पड़ेगा उसको पहनने के लिए और उसको निकालने के लिए। प्लस दूसरी जो कमी है contact lenses में, contact lens एक मल्टीफोकल में आता है या फिर सिंगल विजन में आता है। इसमें Bifocal या ट्राईफोकल जैसा ऑप्शन नहीं होता है, जैसे कि चश्मे में आपको अवेलेबल हो जाता है। दूसरा, इसका कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा होता है। अगर हम लोग अच्छी क्वालिटी का contact lens लेना जाएँ तो डेली डिस्पोजेबल या मंथली डिस्पोजेबल फिफ्टीन हंड्रेड से स्टार्ट होकर टेन थाउजेंड के बजट हमारा एक साल का चला जाता है। तो चश्मे के कंपेयर में contact lens की कॉस्ट थोड़ी ज़्यादा है।
इसके अलावा अगर हम और कमी के बारे में बात करें तो contact lens से आपकी आँख में इन्फेक्शन होने के भी चांसेस होते हैं, या बाय the way अगर कोई दूसरा भी इन्फेक्शन आँख में हो जाता है तो आपको contact lens नहीं पहन सकते हैं। दोस्तों, ये contact lens की कमी के बारे में बात हो गई। अब मैं कंक्लूजन पे आता हूँ। ये कोई एक मैंडेट नहीं है कि contact lens अच्छा होता है या फिर चश्मा अच्छा होता है या चश्मा ख़राब होता है, contact lens अच्छा होता है। ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है कि किसको क्या सूट करता है, किसको क्या नीड है। अगर किसी का हाई नंबर है तो उसको contact lens ज़्यादा अच्छा रहेगा, कि कोई सो मतलब फैशनेबल पर्सन है तो उसको glasses उसको अच्छा लगेगा। तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से ले सकते हैं। आज के Video में बस इतना ही। अगर आपको ये Video पसंद आया है तो इस Video को लाइक कर दीजिए और अपनी फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। Love your eyes, protect your eyes. धन्यवाद।